आप देख रहे हैं सौगंध टीवी, सौगंध वतन की अपने अगली प्रियोजना यानि की सूरे पर जाने की त्यारी कर रहा है बता दें कि बीते बुद्वार को इस्रो ने चंदरियान 3 को चंदरमा के दक्षनी दूरूप पर सफल लेंडिंग करवा कर इतिहास रच दिया है भारत दक्षनी दूरूप पर पहुँचने वाला पहला विश्व का पहला देश बना है इस कामियाबी के बाद इस्रो काफी उत्साहित नजर आ रहा है वही सफलता के बाद इस्रो एक बार फिन एक नई कामियाबी की तरफ कदम बढ़ाने को त्यार है इस्रो चेयर मैन पर सोमनात ने बताया कि सप्तमबर महीने के पहले सप्ता में आदित्य एलवन मिशन को इस्रो लाँच करेगा खेर अभी इस तक या एलान नहीं किया गया है कि किस तारीक को लाँच किया जाएगा इस्रो चीफ S. सोमनात ने कहा कि हमारा अगला मिशन अदित्य एलवन की सफर लाँचिंग है जिसके लिए सैटलाइट त्यार है और श्री हरिकोटा पहुँच भी गया है उन्होंने कहा कि अदित्य एलवन सप्तमबर से पहले सप्ता में ही लाँच होने की उमीद है और अगले दो दिनों के अंदर तारीक का एलाम भी कर दिया जाएगा बता दे किस्रो का मिशन अदित्य एलवन भारत के हैवी डूटी लाँच वहान PSLV पर सवार होकर 1.5 मिलियन किलोमीटर की सफर टै करेगा या आंत्रिक्ष में एक तरह के पार्किंग सल में जाएगा जहां ग्रेविटेशिनल फोर्स में संतुलित करने के कारण बस्तुएं रुकी रहती है इससे आंत्रिक्षियान के लिए इंधन की खब्द कम हो जाती है इस तिति को लेंग्रेज पॉइंट्स कहा जाता है इसका नाम इताली फ्रांसेसी गनित्य जॉसेफ लूई लेंग्रेज के नाम पर रखा गया है गौर्टलब है कि इस रोच चंद्रमा के बाल सूरे पर भी पहुंचने की त्यारी कर रहा है बता दें कि मिशन अधित्य एलवन सूरे पर पहुंचने का एहम कड़ी है अधित्य एलवन सूरे के चारों तरफ भूम कर अध्यान करेगा इस अंत्रिक्ष्यान की मदद से साथ पैलोंट भेजा जाएगा जो अलग-अलग वैब बैंड में फोटो, स्फियर, क्रोमस्पियर और सूरे की सबसे बाहरी परत का अबलोगन करने में मदद करेगा इसके अलावा लंबे समय में मिशन का डाटा प्रिथवी किसे के जलवायू पैटन पर सूरे के प्रभाग को बहतर धंग से समझने में मदद करेगा वहीं अगर अधित्य एलवन के बजट को देखा जाए तो इसकी कुल लागत चंदरियान 3 की लागत के से आधी है हाला कि अभी तक लागत को लेकर कोई अधिकारिक जानकारी सामने नहीं आई है दोस्तों उमीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे जाद से जादा लोगों तक शियर करें लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें फिर मिलूँगी तब तक के लिए दीजे जाजर धन्यवाद आप देख रहे है सोगंद टीवी सोगंद वतन की